हलो फ्रेंड्स मैं हूँ सालनी आपका हार्दिक स्वागत करती हूं यम्मी कोकिंग चैनल में आज हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल बाजार के जैसी चौमी तो चलिए हम वीडियो सुरू करते हैं चामीन बनाने के लिए सबसे पहले चामीन को बॉइल करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले एक कडाई गरम करके दो गलास पानी डाल देंगे पानी अच्छे से गर्म होने के बाद एक चमश नमक डाल देंगे नमक डालने से पानी का temperature हाई हो जाता है अब इसके बाद चलमीन को गर्म पानी में डाल देंगे हमने दो ही पाकेट डैला हैं आप अपने फैमली के अनुसा जितने पाकेट चलमीन ले लिजे अब हम चौमिन को अच्छे से लगातार चलाते रहेंगे, चलाते हुए अलग-अलग कर लेंगे, नहीं तो एक ही में चिपके रहें जाएंगे, इसको लगातार चलाते रहेंगे, चौमिन को दो मिनट तक और बॉयल करेंगे, ज्यादा बॉयल नहीं करेंगे, नहीं तो यह देखे हमारा चौमी तैयार हो चुका है अब इसे हम पारी से छान कर प्लेट में निकाल कर फैला कर रख देंगे ठंडा होने के लिए अब इसमें हम थोड़ा सा ओयल डाल लेंगे और अच्छे से मिला लेंगे ताकि एक दूसरे में चिपखे न अब चौमीन बनाने के लिए सबसे पहले हम सबजियों को लंबे आकार में काटके रख लेंगे जिसके लिए सबसे पहले हम लेंगे अधाई सो ग्राम बंद गोवी एक टमाटर एक सिमला मिर्ची एक गाजर 2-4 हरी मिर्ची और 1 प्याज अब चौमिंग बनाने के लिए सबसे पहले हम कड़ाई में ऑइल गर्म कर लेंगे अच्छे से, ऑइल गर्म होने के बाद कटा हुआ प्याज डाल देंगे, अब हरी मिर्ची डाल देंगे और दोनों को अच्छे से चलाते रहेंगे, प्याज का कलर चेंज होने तक इसे कुछ देर तक फ्राई करते रहेंगे, यह देखिए मारे प्याज का कलर चेंज हो रहा है, प्याज को हलका गुलावी होने तक फ्राई कर लेंगे, प्याज अच्छे से फ्राई हो जाए, इसके बार हम कटा हुआ गाजर डालेंगे, गाजर डालने बार तीनों को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे, इसे कुछ टाइम तक फ्राई करते रहेंगे, जब तक गाजर का कच्छापन कमना हो जाए, दो मिन्नर तक पका लेंगे गाजर को यह देखिए हमारे गाजर का कलर चेंज हो रहा है, कुछ टाइम तक इसे और पकार लेंगे, इसका कलर चेंज होने तक क्योंकि गाज़ को पकने में टाइम लगता है इसलिए इसे थोड़ी देर और पका लेंगे अच्छे से उसके बाद हम बंद गो भी डाल देंगे कटे हुए थोड़े थोड़े करके सारे डाल देंगे बंद गो भी और सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से पकने के लिए इसे दो मिनट तक और पका लेंगे गो भी को उसके बाद सिमला मिर्टी डाल देंगे और कटे हुए टमाटर डाल देंगे अब सभी चीजों को दो मिनट तक अच्छे से पका लेंगे इसके बाद हमने थोड़ा सा हरा मटर डाल दिया है अगर आपको पसंद हो तो डाल सकते हैं नई तो आप इसकीप कर सकते हैं फिर सभी सबजियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर दो मिनट तक पका लेंगे सभी चीजों को हाई फ्लेम फे लगातार चलाते रहेंगे दो मिनट तक सभी सबजियों को अच्छे से पकने के बार इसमें हम एक पकेट चिंक्स चॉमिक्स मसाला डाल देंगे इससे स्वार और ज्यादा बढ़ जाता है मसाले को सभी में अच्छे से मिला लेंगे फिर एक मिनट तक इसे अच्छे से पका लेंगे अब इसमें हम दो बड़े चम्मच सोया सास डाल देंगे एक चम्मच चिरी सास डाल देंगे एक चम्मच टमैटो सास डाल देंगे फिर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे फिर उसके बाद काली मिर्च का पॉड़र डालेंगे थोड़ा सा फिर अच्छे से सभी चीजों को मिक्स कर लेंगे अच्छे से पका लेंगे फिर बोल किया हुआ चम्मच उसमें डाल देंगे डालने के बाद फिर अच्छे से चम्मिंग को हम चला लेंगे एक चम्मच से चलाने में थोड़ी प्रोबलम होगी इसलिए हम दो चम्मच का है फ्ले लेंगे उससे अच्छे से मिक्स हो जाएगा अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर दो मिनाट तक और पका लेंगे चम्मिं अब हम हाई फ्लेम पे सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए सारे चीजे कितने अच्छे से मिक्स हो चुकी है अब इसे हम गर्म गर्म एक प्लेट में निकाल कर सेर्व कर लेंगे अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेर करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें थैंक यू